इस युद्ध का एक एक जो दूसरा एस्पेक्ट है जिससे भारत सीधे तौर पर जुड़ा हुआ है, उस पर आपको ले जाना चाहते हैं। यूक्रेन से अब भारत बड़ी तादाद में अपने नागरिकों को भारत लाने में कामयाब हो रहा है और हमारे साथ कुछ ऐसे स्टूडेंट्स जुड़ रहे हैं जो कि यूक्रेन में फंसे हुए थे। मोदी सरकार ने यूक्रेन में फंसे भारतीयों को लाने के लिए जो ऑपरेशन शुरू किया गया उसका नाम रखा गया ऑपरेशन गंगा, जिसके तहत अभी तक तकरीबन 700 भारतीय वापस लाए जा चुके हैं। और कल हंगरी से जो भारतीय छात्रों को दिल्ली लेकर आया गया था उनमें से कुछ छात्र हमारे साथ हैं। अभय पराशर हमारे संवाददाता इस वक्त जुड़ गए हमारे साथ, उनके साथ ये छात्र मौजूद हैं। अभय,
देखिए बिल्कुल सौरभ, हंगरी से जो स्टूडेंट्स आए हैं उन सबसे आज हमने बात की। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है उजगोड यूनिवर्सिटी है जो कि वेस्टर्न यूक्रेन में ये यूनिवर्सिटी पड़ती है और ये वो एरिया है जो अब तक थोड़ा सेफ एरिया है, लेकिन जब पूरे यूक्रेन में लगातार बमबारी हो रही है उस वक्त ये स्टूडेंट्स इतने परेशान थे, पैनिक में थे, अपने परिवार से बात नहीं कर पा रहे थे, लेकिन ये सब बेहद खुश हैं और इस वजह से खुश हैं कि ऑपरेशन गंगा के तहत इनका ये कहना है कि और भी देश के वहां पर स्टूडेंट्स हैं, लेकिन जितनी तेजी से न केवल इंडियन एम्बेसी और भारत सरकार ने इन्हें वापस लाने का काम किया है, ये बहुत ज्यादा संतुष्ट हैं, लगातार धन्यवाद कर रहे हैं। सबसे पहले ये जो यूनिवर्सिटी है जो कि वेस्टर्न यूक्रेन में पड़ती है, उसके एकेडमी डीन हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने बच्चों का हौसला बढ़ाया। सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम डॉक्टर आनंद मनी है।
आ, कौन सी यूनिवर्सिटी से हैं?
उज़गोरोद नेशनल यूनिवर्सिटी में मैं फैकल्टी ऑफ मेडिसिन का एकेडमिक हूँ यहाँ पे।
तो कितने स्टूडेंट्स उस यूनिवर्सिटी में थे और जिस दौरान बमबारी पूरे यूक्रेन में हो रही थी, किस तरीके से आप लोगों ने मैनेज किया, खुद को संभाला, स्टूडेंट्स को संभाला?
बेसिकली पहली गाइडलाइन आई थी इक्कीस तारीख के आसपास एम्बेसी से, और हमने फिर उसी गाइडलाइन के हिसाब से कुछ बच्चे थे जो जनरली मेरे सारे फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स थे वहाँ पे, तो हमने कहा था कि जो बच्चे इवैक्यूएट कर सकते हैं वो टिकट्स लेके इवैक्यूएट कर जाएँ। फिर बाकी जो बच्चे थे जिन्होंने फिर आ, मतलब तभी इवैक्यूएट नहीं किया, बहुत ऐसे बच्चे थे जिनके टीआरसी टेम्परेरी रेसिडेंट कार्ड बनता है इनका, वो टीआरसी नहीं आया था, तो हमने बोला कि आप टीआरसी पहले आ जाने दो, उसके हिसाब से आप फिर इवैक्यूएट कर सकते हो। फिर अचानक से अटैक हो गया, फिर ऑब्वियसली पूरे पैनिक का माहौल आ गया था। इनका कॉलेज फिर भी कंपैरेटिवली वेस्टर्न पार्ट में है तो बहुत सेफ था, मतलब वहाँ पे कुछ ऐसे आ, हादसा कुछ ऐसा हुआ नहीं तो, बट लेकिन कीव और खार्किव में और जो बाकी बच्चे थे उनको बहुत ज़्यादा दिक्कतें फेस करनी पड़ी। तो हमने फिर जैसे ही एम्बेसी की गाइडलाइन जैसे जैसे आते गई हम उसके हिसाब से इनैक्ट करते गए, और सबसे पहले हमारा बस सिंगल पॉइंट यही था कि सबसे पहले हम अपने बच्चों को कैसे इवैक्यूएट कर पाएँ। तो
बिल्कुल, किस तरीके से निकाल पाए। और जो ऑपरेशन गंगा चलाया गया भारत सरकार की तरफ से, जिसमें आज हंगरी से करीब 240 बच्चे, जिसमें आप लोग भी मौजूद हैं, आप लोग आए हैं, ऑपरेशन किस तरीके का था, कितनी तेजी से आप लोगों को जल्द से जल्द भारत लाने की कोशिश की गई, कितने संपर्क में थी इंडियन एम्बेसी?
जी आ, बहुत अच्छा रिस्पांस है इंडियन एम्बेसी का, यूनिवर्सिटीज़ ने भी हमारा बहुत साथ दिया, तो काफ़ी अच्छे कोऑर्डिनेटेड तरीके से हमने जैसे हर दिन के तीन बसेस हमारे जा रहे हैं, तो जैसे आज ढाई सौ बच्चे आ रहे हैं, कल भी और ढाई सौ बच्चे आएंगे इसी तरह से। तो हम यहाँ से हंगरी बॉर्डर तक ले जाते हैं, हंगरी बॉर्डर से भी सेम बस ही चलती है, बट उसका पूरा खर्च वगैरह सब इंडियन एम्बेसी ने उठाया और उसके बाद फिर वहाँ से भी बुडापेस्ट से भी इनको यहाँ वापस दिल्ली लाने के लिए भी इंडियन एम्बेसी ने सब कुछ अरेंज किया।
देखिए बिल्कुल सौरभ, खुशी तो है इस बात की बहुत ज्यादा कि ये लोग खुशकिस्मत हैं और भारत सरकार के ऑपरेशन की तारीफ कर रहे हैं, लेकिन बड़ी बात यह कि कुछ स्टूडेंट से मेरी बात हो रही थी कीव में, जो इनके कुछ साथी हैं जो कीव से फ्लाइट जो है लेना चाह रहे थे, लेकिन वो वहां जाके फंस गए, वहां पर बंकर्स में वो छिपे हुए हैं। तो उस दौरान कितनी टेंशन होती है? आपका क्या नाम है?
मेरा नाम सुंदरम भदौरिया।
आप भी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं?
हाँ, मैं सर की ही स्टूडेंट हूँ और अ, हम हमें जब पता चला कि अटैक हो गया है तो उस टाइम पे थोड़े टाइम के लिए पैनिक हो गए थे, बट सर और मैम एक थी, हम उनसे कांस्टेंट टच में थे। हमें वो कह रहे थे कि पैनिक मत करो, आराम से सब हो जाएगा। और इंडियन एम्बेसी बहुत सपोर्टिव थे, सर भी बहुत सपोर्टिव थे, उनके थ्रू ही हम यहाँ तक पहुँच पाए, नहीं तो हमें नहीं लगता कि हम निकल पाते। और सबसे बेस्ट पार्ट ये था कि सर ने जो हमारे लिए यूनिवर्सिटी चूज़ करी वो सबसे सेफेस्ट जगह थी। अगर शायद हम भी खार्किव या कीव में होते तो आज हम भी फंसे होते, बट थैंक्स टू सर कि उन्होंने उजरोद यूनिवर्सिटी को चूज़ किया, जिसकी वजह से हम वहाँ से सेफ रहे।
अब एक एक चीज इनसे पूछिए, क्या ये किसी ऐसे छात्रों के टच में है जो जो कि कीव में या खारकीव में फंसे हुए हो?
अपने देश से दूर थे, वहां पर पढ़ाई करने गए, आपके पेरेंट्स बहुत ज्यादा कहीं ना कहीं आ, कुछ आपके साथी जिनके बारे में आपको ऐसी कोई जानकारी हो जो खार्किव या कीव में जहां पर बहुत हालात खराब हैं वहां पर फंसे हो, ऐसी कोई जानकारी अपने फ्रेंड्स के बारे में या और अपने साथियों के बारे में?
अ, मैं, मैं तो किसी को नहीं जानती हूँ, बट अ, जिन अ, जिन लोगों को मैं जानती हूँ उनके कुछ फ्रेंड्स कीव में फंसे हुए हैं। ऐसा मुझे पता चला था कि वो एयरपोर्ट तक पहुँचे बट वो फ्लाइट में नहीं बैठ पाए और फिर उन्हें अ, उनकी सेफ्टी के लिए उन्हें बंकर्स में भेज दिया। उसमें वहाँ पे उन्हें खाने की कमी पड़ रही है, बट अ, फिर भी वो फंसे हुए हैं। वो सोच रहे हैं पता नहीं वो बच- अ, ब- वहाँ से सेफली निकल पाएंगे कि नहीं निकल पाएंगे। बट मैं प्रे करती हूँ कि वो आ जाए सेफली।
बहुत अब बहुत बच्चे ओडिशा से अभी इसने कुछ हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारी यूनिवर्सिटीज़ के अलावा भी और बच्चे हम उनको इवैक्यूएट करने की कोशिश करें, तो जो हमारी यूनिवर्सिटी तक पहुंच जा रहे हैं हम कोशिश कर रहे हैं उनको हम अपने एंड से निकाल के हंगरी बॉर्डर तक पहुंचाए। तो बहुत बच्चे अभी ओडिशा से भी आ रहे हैं, तो वो आज पहुंच जाएंगे उस ग्रोथ और वहाँ से फिर हम उनको इवैक्यूएट करने की कोशिश करेंगे।
चलें ठीक, अब आप बातचीत कीजिए सबसे, हम थोड़ी देर के बाद आपकी रिकॉर्डेड बातचीत दिखाएंगे, लेकिन इस वक्त जो हालात बने हुए हैं, जैसा अभी एक स्टूडेंट जिक्र भी कर रही थी, खास तौर पर कीव में, खार्किव जैसे देशों में, शहरों में, वहां पर कई भारतीय जो हैं वो फंस फंसे हैं, क्योंकि अब वो वक्त नहीं रहा कि वहां से उनको सेफली जो है एस्कॉर्ट करके निकाला जा सके, क्योंकि इन इलाकों में जबरदस्त जंग छिड़ चुकी है।
प्रॉब्लम बॉर्डर तक पहुंचने का है, जैसे कीव खार्किव में जो जगह है बॉर्डर से तो।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।